नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। डेढ़ साल के बाद किसान आंदोलन दोबारा सुर्खियों में है। अब रिपोर्ट reporters collective पर आई है, जिसके मुताबिक सरकार और नीति आयोग ने कृषि और किसानों से, किसानों की आय से जुड़े हुए मुद्दों पर किसानों के बजाय, किसान संगठनों के बजाय कॉरपोरेट से बातचीत की, कॉरपोरेट्स को इस पूरी प्रोसेस में इन्वॉल्व किया और साथ ही साथ ये भी पता चलता है कि ये पूरी बातचीत जो है वो नॉन एक्सपर्ट्स के साथ में हुई है। हमारे साथ आज बात करने के लिए हैं श्री गिरीश, जिन्होंने दो पार्ट में ये जो पूरी एक्सपोजर है उसको रिवील किया है। साथ में इन कृषि कानूनों का असर क्या होता और इन एक्सपोजर की क्या मायने हैं आज के संदर्भ में, उस पर बात करने के लिए हैं All India Kisan Sabha के जनरल सेक्रेटरी विजू। आज हम इन, इन लोगों से बातचीत की शुरुआत करेंगे। श्रीश, मेरा पहला सवाल आपसे है, एक कि ये रिपोर्ट जो है बताती है कि आपने मेहनत बहुत की है इस, इस रिपोर्ट पे ना, आ, कितना समय लगा और आप जब ये पूरे फाइल्स को और ये डॉक्यूमेंट्स को टटोल रहे थे तो क्या-क्या फाइंडिंग्स आपको समझ में आया कि क्या हो रहा था नीति आयोग की रिपोर्ट के साथ?
First of all thank you मुझे आपके शो पे बुलाने के लिए। Uh, तो the reporters collective के हर एक इन्वेस्टिगेशन uh, कम से कम एक से डेढ़ महीना तो लग ही जाता है। कभी कभी एक साल से ज़्यादा भी लग चुका है। uh, क्योंकि हम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस पे ही काम करते हैं और हम गवर्नेंस को इसी तरह से जो माल प्रैक्टिसेस हो रहे हैं उसको इसी तरह से रिवील करते हैं। Talking about this particular investigation हमें uh, तकरीबन I guess तीन से चार महीने तो लग गए। Uh, पहले हमें किसी ने बताया कि इस तरह का एक टास्क फोर्स बना हुआ था और उसमें इस तरह के डिस्कशंस हुए हैं। इसके बेसिस पे फिर हमने डॉक्यूमेंट्स की छानबीन की। जब डॉक्यूमेंट्स मिले तो फिर उसमें भी समय लगता है to read all of them. फिर उनमें जो इंफॉर्मेशन है उसको कनेक्ट करना और उसको एक कॉन्टेक्स्ट में देखना, इस सब में थोड़ा समय लगता है। To speak with experts, interview करना जो टास्क फोर्स के मेंबर्स हैं, तो इस सब में तकरीबन हमें तीन चार महीने तो लग ही गए। uh, uh, बात रही हाँ बात रही स्टोरीज़ की, तो जैसे कि आपने कहा हमने दो पार्ट में स्टोरीज़ की हैं।
फाइंडिंग्स क्या रही?
तो पहली पार्ट बताती है कि कैसे नीति आयोग ने एक खुफिया टास्क फोर्स बनाई जो कि किसानों की आय दुगनी करने के लिए बनी थी। और मज़े की बात यह है कि आ, सरकार ने एक इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी ऑलरेडी बनाई है लेड बाय अशोक दलवाई, जो कि एक agriculture मिनिस्ट्री के टॉप ऑफिशियल हैं। और ये इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी भी डबलिंग फार्मर्स इनकम पे ही काम कर रही थी, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विजन है कि बाय 2022 ये होना था, जो कि हुआ नहीं है। But anyway the inter ministerial committee अपना काम कर रही थी, वो सारे स्टेक होल्डर से बात कर रही थी, वो एक्टिविस्ट से भी बात कर रही थी, वो इकोनॉमिस्ट से भी बात कर रही थी, वो रूरल डेवलपमेंट एक्सपर्ट्स, इंडस्ट्री से भी बात कर रही थी, wide set of stake holders जैसे कि होना चाहिए। बट uh, uh, कुछ लोग इससे अनहैप्पी थे राइट एंड उन्हें लगा कि ये बस रिपोर्ट पे रिपोर्ट निकालते रहेंगे, सारे सरकारी सोल्यूशन है, इनका कुछ नहीं होना है राइट स्पेशली एमएसपी की बात लेकर क्रॉप इंश्योरेंस की बात लेकर दे वर एक्सट्रीमली अनहैप्पी कि इस तरह की बातें अभी भी क्यों हो रही हैं। तो इस, इसी बीच शरद मराठे नाम के एक एनआरआई बिजनेसमैन है, जो कि एक्चुअली एक सॉफ्टवेयर कंपनी चलाते हैं। और हमने उनसे इंटरव्यू किया था, उन्होंने इंटरव्यू में ये बात एडमिट की कि उन्हें agriculture में कोई एक्सपर्टीज नहीं है। agriculture और एनी अलाइड सेक्टर वो तो उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है और मास्टर्स इन बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन है फ्रॉम यूएस और सॉफ्टवेयर कंपनी चलाते हैं। But anyway he he came up with a proposal उन्होंने नीति आयोग के एक जो वाइस चेयरमैन थे उस समय राजीव कुमार उनको एक प्रपोजल भेजा।
राजीव कुमार।
उन्होंने कहा कि आज के समय पे किसान बहुत ऑप्रेस्ड है उनका situation is very bad which I mean that's universal truth but he said the way to get them out of this situation is through market led solutions और उन्होंने अपना एक खुद का प्रपोजल दिया और इस प्रपोजल में उन्होंने बोला कि एक फार्म मैनेजमेंट कंपनी होगी पैकेजिंग प्रोसेसिंग कंपनी होगी नेशनल लेवल पे और फार्मर्स का सारा लैंड ये लोग पूल करेंगे, फिर उस, उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट में कॉर्पोरेट्स बाय करेंगे। It was all in the air इसे कहते हैं हवा में उन्होंने कैसल बना दिया था और ये प्रपोजल उन्होंने राजीव कुमार को भेज दिया था। And for reasons unknown Niti हाँ और ये प्रपोजल प्राइम मिनिस्टर्स ऑफ़िस तक भी पहुँच गई थी।
सरकार जो है उस पर लगातार काम करती रही। ओ।
हाँ तो ये फ़ाइल नोटिंग में हमने देखा जो नीति आयोग के मेंबर हैं प्रोफेसर रमेश चंद, जो कि agriculture पे और इश्यूज़ पे काफ़ी एक्टिव हैं, उन्होंने कहा कि हम, मैंने ये प्रपोजल प्राइम मिनिस्टर ऑफ़िस के साथ डिस्कस किया है और उनके साथ डिस्कशन चल रहा है कि क्या हमें टास्क फ़ोर्स बनाना चाहिए कि नहीं। शरद मराठे ने अपने प्रपोजल में ये भी कहा था कि हमें एक टास्क फ़ोर्स बनाना चाहिए to look into these issues and within three months task force बन जाता है। तो we can guess what the prime minister's office said
और मराठे जो है उसमें अपने मेंबर्स भी चुन के
हाँ तो वो ये भी सजेस्ट करते हैं कि कौन कौन से मेंबर बनेंगे और उसमें वो जो उस समय के एमओएस agriculture थे गजेंद्र सिंह शेखावत उनका भी नाम सजेस्ट करते हैं।
गजेंद्र सिंह शेखावत।
तो नीति आयोग एक मीटिंग ऑर्गेनाइज करती है जिसमें शेखावत जी भी आ जाते हैं। तो एकदम हाई लेवल मीटिंग्स हो रहे हैं with approval from prime minister's office. And finally जो टास्क फ़ोर्स है वो बन जाती है और ये टास्क फ़ोर्स का काम सिर्फ़ और सिर्फ़ बिज़नेस मॉडल्स देखना है। अनलाइक जो इंटर मिनिस्टर कमेटी है, जो बाकी इश्यूज़ भी दिख रही है, जो एमएसपी भी बात कर रही है, जो मार्केट लेड सॉल्यूशंस भी बात कर रही है इट्स अ मिक्स बट ये सिर्फ़ और सिर्फ़ बिज़नेस मॉडल्स पे काम कर रहा है।
और ये टास्क फ़ोर्स ने किस किस को कंसल्ट किया?
मोस्टली तो इन्होंने एक दो गवर्नमेंट बॉडीज के अलावा मोस्टली सारे कॉर्पोरेट हाउसेस थे। और ये किस तरह के हाउसेस थे? अडानी ग्रुप था, पतंजलि आयुर्वेद था, बिग बास्केट था, जो ग्रोसरीज घर में डिलीवर करता है, वो था, महिंद्रा एंड महिंद्रा था आईटीसी इस तरह के कंपनीज़ थे। इसमें कोई फार्म एक्टिविस्ट इकोनॉमिस्ट हाँ कोई जैसे इनका संगठन कोई नहीं था।
किसान संगठन है। तो विजय सर इस सवाल को आपकी तरफ़ घुमाता हूँ मैं।
सरकार का ये रवैया कि पहले तो एक नॉन एक्सपर्ट को जो है लाया जाए, उसके बाद में वो जो है एक पूरी पॉलिसी को ही जो है फ्रेम करने की कोशिश करता है। आप इस इन रेवलेशंस को कैसे देख रहे हैं?
एक तो सबसे पहले गिरीश और reporters collective जो काम किए है उसके लिए उनको बधाई देना चाहता हूँ, क्योंकि किसान और किसान संगठन पहले से जो कहते आए हैं शुरुआती दौर से ही कि ये कॉरपोरेटों के इशारे पर इस सरकार काम कर रही है, वो आज सच उसका एक प्रूफ एविडेंस निकल के आया है।
Thank you.
तो ये जो एक नॉन एक्सपर्ट को इसको ले आना, इसमें लगाना, वो एक तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है, बिजनेसमैन है, वो उनका कुछ सुझाव दे रहे हैं और ये सुझाव भी ऐसा है, ये सरकार जो है शायद ही शायद नहीं जानते, इससे पहले भी इस, यही चीज़ें सुझाव के तौर पर आए हैं। जब यूपीए, दूसरा यूपीए सरकार था, तब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का सिफारिश के हिसाब से public private partnership for integrated agricultural development, उसमें भी बात यही था कि किसानों का ज़मीन लीज पर लिया जाए और बड़े कंपनी उसमें जो चाहे वो खेती करे। तो आज भी इसी तरीके से गिरीश अभी बता रहे थे, जैसे टाटा, आईटीसी, फिर Adani, पतंजलि, ये सबको इसमें दिलचस्पी भी उनका ही है। उस समय में भी देखा गया इन्हीं सब कंपनी का एक इंटरेस्ट उस समय में भी था और कहीं पे भी चावल, धान या गेहूं का खेती के लिए नहीं, ज़्यादातर नकदी फसल में उनका दिलचस्पी भी।
कैश क्रॉप्स जो हैं।
और एक चीज़ यहाँ पे, पहले जैसे Indo US knowledge initiative in agriculture था, वो उसमें भी हम देखते हैं कि कोई भी किसान का कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं था।
रिप्रेजेंटेटिव
उसमें भी कारगिल, मॉन्सांटो, वो बड़े बहुराष्ट्रीय कंपनी थे। आज के दिन इसमें भी वो यहाँ के जो बड़े कॉरपोरेट कंपनियाँ हैं, इस सरकार के जो कॉरपोरेट यार है, इनको वो शामिल किया है। कोई भी किसान संगठन से बात नहीं हुआ। और ये देखने लायक बात है, एक तो इंटर इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी है, अशोक दलवाई उसको हेड कर रहे, दूसरा एक स्पेशल टास्क फ़ोर्स है उसको भी हेड कर रहे अशोक दलवाई। और कितने कमेटी बनेंगे? 2015-16 में लगभग छियानवे हजार का जो औसतन एक आमदनी एक किसान परिवार का था, वो 2022-23 में लगभग ढाई लाख होना चाहिए था। कहीं पे भी उसके आसपास भी नहीं पहुँचा है। ये स्थिति है। किसान आमदनी खो रहे, उत्पादन का खर्च बढ़ रहा है, जिसका भी दाम जो खा, खाद हो, बीज, कीटनाशक का दाम भी इन्हीं सब कंपनी का द्वारा तय किया जाए जाता है और फसल के लिए सही दाम भी नहीं मिल रहा। ये स्थिति है। तो ये जो नॉन एक्सपर्ट्स है, जो मर्जी उनका, चाहे कहीं से कट एंड पेस्ट पॉलिसी हो, उसको लागू करने का एक कोशिश हो, हो रहा है यहाँ पे।
कॉरपोरेट का मुनाफा बढ़ाने के लिए।
तो एक जो इसमें चीज़ है ना श्री गिरीश की जो रिपोर्ट है उसमें हम कहें कि ये बात उभर के आती है कि कॉरपोरेट फ़ार्मिंग के लिए भी लॉबिंग हुई, जिसके तहत जो है किसान अपनी ज़मीन जो है वो लीज पे किराए पे देगा, उसके बाद में वो उसमें काम कर सकता है या कंपनी में काम कर सकता है। मैं क्योंकि Kisan Andolan को कवर कर रहा था और मैंने किसानों से अक्सर पूछा ये कि आप इस तरीके की व्यवस्था में क्यों नहीं जाना चाहते, तो उन्होंने मुझे बताया कि जो छोटे किसान हैं वो पहले जब खेती करते हैं चावल या गेहूँ की, तो पहले वो अपना घर भरते हैं। जब उनके पास साल भर का खाने का या छः महीने का खाने का हो जाता है, उसके बाद में जो एक्सेस है वो मार्केट में देते हैं। इस आर्ग्यूमेंट के अलावा मैं कहूँ कि कॉरपोरेट फ़ार्मिंग पे आप लोग आप लोगों की राय क्या थी कि क्या ये किसानों के लिए फ़ायदे की चीज़ है? क्योंकि उत्तराखंड में हम देखते हैं कि जैसे डाबर जैसी कंपनियाँ हैं वो किसानों के साथ समझौते में जाती हैं और वो किस तरीके के हर्ब्स और ये सारी चीज़ें प्रोड्यूस करवाते हैं उनसे।
एक तो ठेका खेती का कानून भी ले आने का कोशिश था, ये जब तीन कानून ले आए थे।
हम्म हम्म।
और पहले से जो उदाहरण है हमारे यहाँ पे, सबसे पहले शायद भारत में एक उदाहरण अगर देखें, आंध्र प्रदेश में कुप्पम नाम का जो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, चंद्रबाबू नायडू का कॉन्स्टिट्यूएंसी रहा, वहाँ पे गेरकिन नाम का एक फसल का एक इजरायली अमेरिकन कंपनी वहाँ पे, मैं खुद उसका मेरा रिसर्च के समय में उसका एक स्टडी भी किया था। शुरुआती दौर में ज़रूर किसान को कुछ फ़ायदा हुआ क्योंकि वहाँ पे तब तक रागी और इस धान इस ये खेती होता था और शुरुआती दौर में किसान को थोड़ा फ़ायदा हुआ। पर जब अफ्रीका का घाना में उत्पादन बढ़ा, फिर इस किसान को दाम नहीं मिलना और उसके लिए सौ प्रतिशत सब्सिडी के साथ फर्टिगेशन और ये सब के लिए जो ड्रिप इरिगेशन ये सब फैसिलिटी उस समय में दिया गया था। आज भी ये जो मॉडल यहाँ जो बोल रहे हैं, कॉरपोरेट कंपनियाँ जो मांग कर रही है, जो अभी खेती पर सरकार का जो निवेश है वो उनके थ्रू चैनलाइज करे, तो ये भी एक चीज़ उसमें देखने लायक है। वहाँ घेरकिन के जो जो खे, खेती हो रही थी, किसान धीरे उनका ज़मीन खो बैठे। ये घेरकिन क्या है, भारत में पढ़े लिखे लोग भी, शहरों में भी शायद बहुत कम लोग समझते ये क्या है। हंड्रेड परसेंट एक्सपोर्ट के लिए होता है, एक एक्सपोर्ट ओरिएंटेड agriculture. इस रिपोर्ट में जो गिरीश अभी बाहर निकाले हैं उसमें लिखा गया है कि एक उदाहरण के तौर पर स्टेविया नाम का जो
या
स्टीविया मीठा
स्टीविया जो है, जो हमें
आर्टिफिशियल स्वीटनर हाँ।
स्वीटनर जो होता है।
जो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी उससे नुकसान नहीं होता बोल के, ये इससे भारत का जो जो फ़ूड
हाँ।
फ़ूड सिक्योरिटी।
सिक्योरिटी है, इस पर एक बहुत खतरा, बड़ा खतरा आने वाले दिन में होने वाला है। क्योंकि एक shift from food crops to commercial crops, जिससे सबसे ज़्यादा मुनाफा ये कमा सकते हैं। इनको कोई यहाँ का जनता, यहाँ का किसान या इस देश के बारे में भी कोई चिंता नहीं है, सिर्फ मुनाफा कैसे बढ़ाते जाए वही है। और जो इसके जुड़ा हुआ जो और एक रिपोर्ट Adani वाला जो रिपोर्ट,
हाँ, मैं उसी पे आ रहा था। तो मैं अ, श्री जो दूसरी जो पार्ट है वो आपका वो बताता है कि Adani ने लॉबिंग की एक तरीके से for let's say Essential Commodities Act पे, और उन्होंने कहा कि ये जो एक्ट के अंदर जो ये जमाखोरी जिसे हम कहते हैं कि आप कोई कुछ स्टॉक कर सकते हैं, उस पर पाबंदी हटाई जाए।
हम्म। जी।
तो आ, मतलब अगर आप बताएँ कि क्या फाइंडिंग्स थी इसमें।
तो जैसे कि मैंने बताया कि ये टास्क फ़ोर्स सिर्फ मतलब मोस्टली तो कॉर्पोरेट्स जी।
और ये जो Adani के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे उन, उनका क्या कहना था?
जी जी बिल्कुल। तो जैसे कि मैंने बताया कि टास्क फ़ोर्स मोस्टली तो कॉर्पोरेट से ही कंसल्ट कर रहा था on how to double farmers income. But जैसे हमने एक्सपर्ट से भी बात किया तो उन्होंने कहा कि एक कॉर्पोरेट जो बिजनेस मॉडल सजेस्ट करेगा वो फार्मर्स के वेलफेयर को प्रायोरिटी मान के नहीं करेगा, वो सेल्फ सर्विंग मॉडल होगा, which is obvious. A business exist to make profits. वो इसलिए एग्जिस्ट नहीं करता है कि समाज में कुछ भलाई हो, राइट? वो अपना प्रॉफिट बढ़ाना चाहता है and that is that is fair. The problem is why is government consulting them and only them. तो यहाँ पे क्या हो गया कि uh, जो कॉर्पोरेट्स आए थे उन्होंने इस प्लेटफॉर्म को जो कि एक्चुअली बना है डबलिंग फार्मर्स इनकम के लिए, उन्होंने अपना ही विश लिस्ट एक तरह से गवर्नमेंट को बताने के लिए यूज़ किया, राइट? uh, जैसे कि विजू आप बता रहे थे कि कैश क्रॉप्स की बात कर रहे थे, तो none of these corporates were talking about wheat, rice कि इनका क्या कैसे करें और इन फार्मर्स का कैसे भला हो। They were talking about stevia, जैसे इन्होंने बताया, कोई कीवी की बात कर रहा है, तो इस तरह के क्रॉप्स जो कि are not eaten, these are not eaten daily by most of the population. तो anyway coming to Adani group, उनके uh, दो रिकमेंडेशन थे। एक तो उन्होंने कहा था कि uh, एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस बनना चाहिए उन्हीं के लैंड पे, land owned by them in Gujarat. Adani सिक्सटी परसेंट उसका पैसा सरकार देगी।
और उसका पैसा सरकार देगी।
ऐसे बाकी भी कंपनीज ने अपने अपने कुछ कुछ रिकमेंडेशन दिए थे कि हमें फेवरेबल टैरिफ मिलना चाहिए, लाइसेंस रिक्वायरमेंट्स हमारे हटा दो, uh, किसी ने कहा इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम ला दो, तो इस तरह के सब अपने विश लिस्ट जारी कर रहे थे। इसमें सबसे इंटरेस्टिंग जो बात है, और ये इंटरेस्टिंग इसलिए क्योंकि this is in the run up to the farm laws. 2020 में Farm Laws आए थे, इससे दो साल पहले की ये सब चर्चाएं के रिकॉर्ड्स हैं। तो टू इयर्स बिफोर दैट जो Adani के रिप्रेजेंटेटिव, Adani ग्रुप के रिप्रेजेंटेटिव थे अतुल चौधरी चतुर्वेदी, सॉरी अतुल चतुर्वेदी जी, उन्होंने कहा कि Essential Commodities Act एक डिटरेंस है इंडस्ट्री के लिए। आ, मतलब ये हमारे बिज़नेस इंटरेस्ट के लिए सही नहीं है, ऑब्स्टिकल एक बाधा की तरह है। आ, अब Essential Commodities Act क्या है, ये बेसिकली स्टॉक लिमिट्स लगाता है, जमाखोरी करने से प्रिवेंट करता है। अक्सर क्या होता है कि ट्रेडर बहुत सारा जमा कर लेंगे फ़ूड स्टफ़ और जब शॉर्टेज होगा तो उसे हायर प्राइस पे बेच देंगे फॉर बम्पर प्रॉफिट। तो ये प्रिवेंट करने के लिए एक टूल बनाया गया था गवर्नमेंट को कि इतना ही आप स्टॉक कर सकते हो। और हमने बहुत सारे रिपोर्ट देखे होंगे कि कैसे वेयर हाउसेस में you know tons of onions, tomatoes etcetera मिल जाते हैं। तो इसी चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए बना हुआ था। तो इसी चीज़ के खिलाफ अडानी ग्रुप ने टास्क फ़ोर्स में कहा। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी थी अशोक दलवाई लेड, उसने भी रिकमेंडेशन दिया था कि Essential Commodities Act को लिबरलाइज करने की ज़रूरत है, बट उसमें उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन ऐड किया था, सिर्फ़ उन्हीं कंपनियों के लिए जो किसानों से एमएसपी पे खरीदारी कर रहे हैं, राइट।
ओह!
टास्क फ़ोर्स में तो कभी एमएसपी की बात ही नहीं हुई, वहाँ सिर्फ़ ये बात हुई है कि हमें, हाँ, वहाँ वहाँ पे सिर्फ़ ये बात ये हुई है कि Essential Commodities Act तो डिटरेंस है कि ये बाधा है हमारे बिज़नेस के लिए।
हम्म हम्म। डबलिंग फार्मेसी
अब आप अगर 2020 में जो Farm Laws आए हैं उनको देखें तो उन्होंने Essential Commodities Act को तो कर्टेल कर दिया, अडानी के इंटरेस्ट के हिसाब से उन्होंने अलाइन करते हुए वो लॉ बनाया, उसमें ये कंडीशन डाला नहीं उन्होंने जो कि इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी ने सजेस्ट किया था कि एमएसपी पे खरीदने वाले लोगों के लिए ही लिबरलाइज किया जाए, ये कंडीशन हटा दिया। मतलब the task force prevailed over the inter ministerial committee.
ये सर इसमें जो एसेंशियल कमोडिटीज़ में था जब मैं किसानों से बात कर रहा था तो बहुत सारे जगहों पे ये बात आई थी, किसानों ने कहा था कि जो साइलो बनेगा और और बने भी हैं बने भी हैं और बाकायदा इस पे सीएजी की एक रिपोर्ट भी है कि किस तरीके से अडानी को जो है फेवरेबल रेंट दिया गया उसका।
बने
तो साइलोज जो बनेंगे उसमें सारा माल जाएगा, उसके बाद में जो प्रोडक्ट्स वो जो है सब मार्केट से खरीद रहे हैं उसके उसी के लिए जो है ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। आप लोगों के कंसर्न्स क्या थे जब ये पूरा आया था?
नहीं, एक तो जब ये तीन कानून आए ले आए थे तब नरेंद्र मोदी का कहना था कि भारत जब आज़ाद हुआ किसान को आज़ादी नहीं मिला।
हम्म,
और ये कानून के द्वारा किसान को आज़ादी दे रहे, जहाँ चाहे बेच सकते हैं और उस तरीके का एक, पर सही मायने में ये कॉरपोरेट, उनके कॉरपोरेट यार जो है उनको आज़ादी दिया है जमाखोरी और कालाबाजारी के लिए। ये जो कानून हटा के, कानून जो 1950 के दशक में ले आए थे, तब जो महँगाई हो रहा था उस पर रोक, जो जमाखोरी और काला, हाँ, ये ये सभी को आज के दिन ऐसा एक आपदा भी हो तब भी ये जो कंपनियाँ उनका इंस्टॉल्ड कैपेसिटी जितना है उसमें वो स्टोर करके रख, जमा करके रख सकते हैं।
फेमाइन भी तो
जब भारत में चाहे भुखमरी भी हो तो बाहर भी बे, बेचा जा सकता है बाहर के देश में। इस तरीके का एक स्थिति। और उससे एक तो चा, चावल हाँ चावल गेहूँ तिलहन और दलहन ये सभी उसमें है आलू और प्याज भी उसमें है।
जो गुलाम भारत में हुआ।
तो पूरा जो महँगाई का ये सिर्फ़ किसान से ही नहीं किसान को ही नहीं जो उपभोक्ता है उनको बहुत बड़ा एक जो महँगाई का मार को रोकने का नाम पे सत्ता में आए वो इस काम कर रहे हैं। तो इससे उपभोक्ता का भी बहुत ज़्यादा महँगाई होने का एक क्योंकि जैसे पहले हम लोग दोनों कह रहे थे कि मुनाफा ही एक मात्र ये है जो इन कंपनियों को इस क्षेत्र में आने में मजबूर कर रहा है।
तो ये थे विजू और ये थे गिरीश। दर्शकों से उम्मीद अपील है कि आप ये रिपोर्ट ज़रूर पढ़ें, क्योंकि इससे बहुत कुछ आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से कॉरपोरेट ने एक पूरी सोची समझी साजिश रची इस देश के किसानों को लूटने के लिए। और बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक के साथ।